तो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम एक बहुत ही बढ़िया हिंदी का स्टोरी लेकर आया हूं, जिसके माध्यम से जो है ना आपको हिंदी पढ़ना और लिखना सिखाएंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए आज के इस क्लास को हम शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले आज के इस क्लास को कर दीजिए लाइक, क्योंकि आप जो है ना बाद में भूल जाते हैं। तो आइए यहाँ पे हम शुरू करते हैं। तो स्टोरी का नाम है बालक सुभाष। तो आइए यहाँ पे देखिए, आप जो है ना हिंदी पढ़ने के साथ साथ जो है ना आप प्रत्येक वर्ड्स को ध्यान से देखिएगा। यदि आप हिंदी लिखना चाहते हैं तो आप इसको जो है ना सुन करके अपने कॉपी में लिख लीजिएगा, फिर उसके बाद जो है ना आप लास्ट में इसको मिला करके आप चेक कर लीजिएगा कि सही है या कौन सा आपका वर्ड्स गलत हुआ है और कौन सा सही हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले आप जो है ना यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप इसको ध्यान से सुनिए और ध्यान से प्रत्येक वर्ड्स को देखिए, ताकि आपको जो है ना पढ़ने के साथ साथ प्रत्येक वर्ड्स जो है ना आपको पहचान में आ जाए कौन से शब्द में कौन सा मात्रा लगा हुआ है और किस तरह से लिखा हुआ है, ताकि आप जो है ना हिंदी जब लिखना हो आपको तो उसको सही सही आप लिख पाएंगे। तो आइए यहाँ पे शुरू करते हैं। तीन चार दिनों से बालक सुभाष घर नहीं लौटा था। माता का रोते रोते बुरा हाल हो गया था। सुभाष को ढूंढने के लिए चारों ओर व्यक्तियों को दौड़ाया गया, किंतु उसका कोई पता न चला। एक दिन बालक सुभाष ने चुपचाप आकर अपनी माता की आंखें मूंद ली।
माता ने अपने बेटे का स्पर्श पहचान लिया और पूछा, इतने दिनों तक कहाँ रहे? सुभाष ने मुस्कराते हुए उत्तर दिया, पास के गांव में हैजा फैल गया था माँ। जब मैंने यह सुना तो मुझसे नहीं रहा गया। मेरा दिल उन बीमारों की सेवा के लिए तड़प उठा। मैंने अपने चार पांच साथियों को लिया। सोचा क्या बड़े ही सब काम करेंगे और हम बच्चे उनके काम में सहयोग नहीं दे सकते। ऐसा सोचकर हम सब साथी उस गांव की ओर चल पड़े। सेवा का काम समाप्त करने पर तुम्हारी याद आई और मैं अपने घर लौट आया। माँ को अपने बेटे के सहयोग, दया भाव और सेवा भाव पर प्रसन्नता हुई। उसका क्रोध और दुख जाता रहा। उसने बेटे को गले लगा लिया। सुभाष जिस स्कूल में पढ़ता था उसमें अंग्रेज बच्चे भी पढ़ते थे। अंग्रेज बच्चे भारतीय बच्चों को बहुत परेशान किया करते थे। एक दिन एक अंग्रेज बालक ने एक भारतीय बालक को पीट दिया। छुट्टी का समय हुआ, पिटाई लगे। बालक का एक साथी दरवाजे के पास जा खड़ा हुआ। वह अंग्रेज बालक ज्यों ही निकला, साथी ने उसे टांग मारी। वह मुंह के बल गिर पड़ा। फिर उसने अंग्रेज बालक के गाल पर तमाचे जड़ दिए और कहा, अब से किसी भारतीय बच्चे से मत उलझना, नहीं मानोगे तो तुम्हारी भी पिटाई होगी। वह साथी दूसरा कोई नहीं, बालक सुभाष था। सुभाष की नस नस में देश प्रेम समाया हुआ था। उसने यह प्रतिज्ञा कर ली थी कि वह जीवन भर अविवाहित रहकर देश की सेवा करेगा। उस समय भारत विदेशी शासन के चंगुल में फंसा हुआ था। उसे आज़ाद करने के लिए उसने बड़ा होकर आज़ाद हिंद फौज तैयार की और अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए।
सुभाष का पूरा नाम था सुभाष चंद्र बोस। बड़ा होकर वह नेताजी के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो फ्रेंड्स, आज के इस hindi reading practice और लिखने की क्लास में बस इतना ही। आज का यह स्टोरी आपको कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज के इस क्लास को जो है ना अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए ताकि वे भी घर बैठे आसानी से इस क्लास के माध्यम से हिंदी पढ़ना लिखना सीखते रहे। जय हिंद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट hindi reading और हिंदी लिखने के क्लास में एक नए स्टोरी के साथ।